Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग battery के देखभाल तथा रख रखाव के बारे में कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे कि किन चीज़ों का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो नॉर्मली हमें पता है कि battery हम लोग ले आते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो इन्वर्टर में हो चाहे गाड़ियों में हो। तो अगर हम उसका ध्यान नहीं रखते हैं तो वो क्या होगा, उसकी लाइफ अगर मान लीजिए पाँच साल है तो वो घट के दो साल, ढाई साल, तीन साल भी हो सकती है। तो इसलिए हमें उसका रख रखाव या maintenance कह लीजिए वो बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि सेल को कभी भी 1.8 वोल्ट के नीचे डिस्चार्ज नहीं होने देना चाहिए, यानी कि एकदम बिल्कुल battery को ख़त्म ना कर दें आप, उसमें कुछ ना कुछ चार्ज जो है वो स्टोर्ड रहे। और सेल की स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो 1.8 से नीचे नहीं जानी चाहिए। इसके बाद बात आती है सेल की धारा की चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दर निर्माता द्वारा रिकमेंडेड की दर से के अनुसार ही होना चाहिए। इसका क्या मतलब है कि जैसे कोई भी आप battery खरीदोगे तो जो भी कंपनी की battery होगी तो हर कंपनी जो है वो लिख के देती है कि हमारी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का रेट जो है वो क्या होगा, कितने करंट जो है पर आवर हम कंज्यूम कर सकते हैं। अगर हम बहुत हैवी करंट जो है वो ड्रॉ करेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी करंट जो है कंज्यूम करेंगे, लेंगे battery से, तो battery जल्दी डिस्चार्ज होगी, और जब battery डिस्चार्ज होगी तो ऑब्वियस सी बात है हम उसको जल्दी चार्ज भी करेंगे। तो इस तरीके से उसकी जो है लाइफ जो होगी वो क्या हो जाएगी, काफ़ी कम हो जाएगी। तो इसे हमें ध्यान रखना है कि चार्जिंग रेट जो है और डिस्चार्जिंग रेट वो भी मैन्युफैक्चरर के जो रिकमेंडेशन है जो कि उन्होंने लिख के दिया उसके अंदर रहे तो ज़्यादा बेहतर है। फिर देखिए क्या रहा है, lead सल्फेट की सेटलिंग यानी कि जमने से बचने के लिए सेल को इसके डिस्चार्जिंग के तुरंत बाद ही रिचार्ज किया जाना चाहिए। यानी कि क्या है कि जैसे आप जब battery हमारी डिस्चार्ज होती है तो जो हमारा सल्फेट है वो जमने लगता है ना, lead सल्फेट, तो उससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, battery को डिस्चार्ज ही नहीं छोड़ देना चाहिए, हमें उसको तुरंत जो है वो चार्जिंग पे भी लगा देना चाहिए। फिर कहा गया है battery चार्ज करते समय इन आ, इसके धनात्मक टर्मिनल की आपूर्ति सप्लाई के लिए धनात्मक टर्मिनल और सप्लाई की सप्लाई ही देनी चाहिए और ऋणात्मक वाले टर्मिनल पे ऋणात्मक सप्लाई ही देनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि प्लस को प्लस से और माइनस को माइनस से ही आप कनेक्ट करें, उल्टा कनेक्ट ना कर दें, ये बात इसमें कही गई है। सेल का तापमान जो है वो 45 डिग्री से काफ़ी नीचे रखा जाना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्म नहीं कर देना, गर्म माहौल में भी हमें नहीं रखना है, पता चले आपने धूप में रख दिया है और battery गर्म होकर ही ख़राब हो जाती है।
अब क्या होता है कि ये जो lead acid battery है उसमें क्या होता है, आपकी कुछ गैसेस भी निकलती रहती हैं, इसलिए वहाँ पे छिद्र भी रखे जाते हैं। तो गैसेस निकलने के लिए आप जहाँ पे भी battery को रख रहे हैं तो वो कमरा हवादार होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप सील पैक कमरों में रख दें तो battery की लाइफ वहाँ पर भी क्या हो सकती है, घट सकती है। battery चार्ज करने के दौरान स्पार्क और फ्लेम battery से दूर रखा जाना चाहिए ताकि उत्पादित गैस आग ना पकड़ पाए। यानी कि इसके कहने का है कि मान लीजिए आपके यहाँ पे battery रखी है, वहाँ पे कोई और काम हो रहा है, स्पार्किंग का हो रहा है या इस तरीके का जहाँ पे आग से रिलेटेड कोई काम है, तो कोशिश की जाए कि उसको हम लोग यहाँ पे क्या करें, दूर रखें, जिससे कि कोई दुर्घटना ना हो जाए। अब इसके बाद बात आती है कि lead acid battery में क्या होता है, जो हमारा H two S O four है वो धीरे धीरे क्या होता है, गैस के फॉर्म में उसका वाटर जो है उड़ भी जाता है। तो वहाँ पर हमको उसको डिस्टिल करने के लिए यानी कि पानी डालने के लिए डिस्टिल वाटर का ही इस्तेमाल करना चाहिए। और दूसरा कुछ हम करेंगे तो उसकी battery की लाइफ क्या होगी, धीरे धीरे कम होने लगेगी। फिर कहा जाता है प्रत्येक सेल के प्लेट कम से कम दो सेंटीमीटर इलेक्ट्रोलाइट में डूबे रहने चाहिए। यानी कि ऐसा भी नहीं है कि आप इलेक्ट्रोलाइट यानी कि H two S O four है वो क्या हो जाए, बहुत ही कम हो जाए और प्लेट्स जो है वो पूरी तरीके से डूबी हुई ना हो, तो वो उससे भी क्या होगा, हमारा battery की लाइफ जो है वो घट जाएगी। battery के टर्मिनल को गैर जंग पदार्थ के साथ नियमित रूप से साफ किए जाना चाहिए। तो आपने देखा होगा ना, घरों में भी battery इस्तेमाल की जाती है इन्वर्टर वगैरह में, तो कार्बन टाइप का कुछ आ जाता है battery के टर्मिनल्स पे, तो आप उसको नियमित रूप से साफ़ करना चाहिए और उसकी ग्रीस्ड करना चाहिए, जिससे कि उस पर कोई भी तरीके का फर्दर जो है कोरोजन ना हो। अब इसके बाद जो है फिर जहाँ पे भी battery आपने रख रखी है वहाँ पर क्या होना चाहिए, गंदगी नहीं होना चाहिए, धूल वगैरह से मुक्त होना चाहिए और नमी भी है, कोशिश हो कि वहाँ पर क्या हो आपका ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद कहा गया है कि battery को अगर स्टोर करके बस आप रख रहे हैं तो इसको इलेक्ट्रोलाइट के साथ आ, कभी भी संग्रहित करके नहीं रखना चाहिए। और अगर battery आपका उपयोग नहीं हो रही है, आपने यूज़ कर चुके हैं battery को, तो उसको जो है हल्का फुल्का ट्रिकल चार्ज भी रखा जाना चाहिए। मतलब ऐसा भी ना हो कि आप उसको छोड़ दें और उसको कम्प्लीटली जो है वो आपका क्या हो जाए, डिस्चार्ज हो जाए। फर्दर है, आगे हमें ध्यान रखना है कि battery जो है शॉर्ट सर्किट, उसके टर्मिनल की डिस्टेंस रहनी चाहिए काफ़ी। ऐसा ना हो कि कोई दो टर्मिनल आपस में जुड़ जाएं और battery हमारा क्या हो जाए, शॉर्ट सर्किट हो जाए, तो उससे हमें बचाव रखना चाहिए। फिर समय समय पर जो उसके कैप हैं और जो ढक्कन लगे होते हैं ना गैसेस निकालने के लिए, उसकी साफ़ सफाई हमें ज़रूर करनी चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो ब्लॉक हो गया है और गैसेस निकल नहीं पा रही हैं, तो battery के ख़राब होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। और जो भी आपका निर्माता है उसके जो भी नियम उसने लिख के दिए हैं battery के maintenance से रिगार्डिंग, उसको हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए।
और जो इसका इलेक्ट्रोलाइट होता है वो क्या है हमारा एसिडिक होता है काफ़ी, तो हमें ध्यान रखना चाहिए। मान लीजिए गलती से फैल गया तो वो कपड़े वगैरह जला सकता है या और भी कई तरीके के नुकसान कर सकता है, तो इसलिए हमें ध्यान रखें कि वो स्प्लिटिंग ना हो, कहीं पे फैले ना, इसका हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो कि maintenance और Care के लिए battery के लिए आवश्यक हैं। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें, और अगर channel पर नए हैं तो channel को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।